हिमाचल कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह जी हमारे साथ हैं। मैम, लोकसभा चुनाव ये एक तरह से कह सकते हैं कि सर पे हैं। लोकसभा चुनाव में ज़्यादा समय नहीं बचा है। अगर हम सिर्फ बात करें हिमाचल की, तो हिमाचल में कांग्रेस की क्या तैयारी है, क्योंकि अध्यक्ष हैं आप हिमाचल की।
देखिए, मैं तो ये बात बहुत पहले से कह रही हूँ, मैंने बार बार ये बात दोहराई भी है, चाहे वो सी डब्ल्यू सी मीटिंग में, चाहे मैं जब को जब भी अपने पार्टी लीडर्स को यहाँ मिली उनसे भी मैंने ये आग्रह किया कि बहुत कम समय रह गया है और हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम हर क्षेत्र को इंटेंसिवली विज़िट कर पाएँ। तो ये मेरा आग्रह था कि आप जल्दी डिसाइड कर देते कि किसको आप तय करते हैं, कौन हमारा कैंडिडेट होगा, उसके लिए हमने वोट मांगने भी जाना है। तो इसलिए मेरा बार बार ये आग्रह था, पर किसी कारणवश मुझे नहीं पता कि क्यों इसमें इतनी डिले हुई और अभी तक ये निर्णय नहीं हो पाया कि कौन टिकट किसको मिलेगा। मैं आज ये आ, कोशिश कर रही हूँ कि हमारे जो प्रभारी है शुक्ला जी <clears throat> उनसे भी मिलूं और उनसे भी हम आग्रह करेंगे कि आप हिमाचल आओ और एक मीटिंग कॉल करो, सीनियर लोगों से बात करो, वहाँ का व्यू लो, आपका सर्वे क्या कहता है और किसको कौन सही पर्सन है जिसको टिकट मिलना चाहिए, उसके आधार पर टिकट का आवंटन होना चाहिए ताकि टिकट भी सही व्यक्ति को जाए और हम अपना काम शुरू करें।
हिमाचल में कांग्रेस की सरकार है, एक साल से ज़्यादा का समय हो चुका है, क्या इसका कुछ बेनिफिट आपको लोकसभा चुनाव में मिलेगा?
देखिए, ये बात स्पष्ट है कि पिछला विधानसभा का चुनाव जब हमने लड़ा था तो बहुत बीजेपी कॉन्फिडेंट थी कि हम चारों की चारों सीटें जीतेंगे, नहीं सॉरी ये लोकसभा नहीं विधानसभा की सीटें जीतेंगे और हम सरकार बनाएंगे। पर इस बार परिस्थिति लगता है कि हमारे पक्ष में है, क्योंकि एक साल से हमारी सरकार है, सरकार ने बहुत महत्वपूर्ण <clears throat> कार्य भी किए हैं और जैसा आप जानते हैं कि ये त्रासदी आई और त्रासदी के वक्त में भी सरकार ने बहुत बेहतरीन काम किया, हर व्यक्ति तक पहुंच की, हर व्यक्ति तक उसका बेनिफिट उनको दिया, जिसके मकान चले गए उसको मकान बना के दिए, जिसको पैसे की आ, कमी हुई उसको पैसा भी दिलाया गया, भूमिहीनों को भूमि भी दी गई। तो ऐसे कुछ कुछ कार्य है जो उस वक्त बहुत महत्वपूर्ण थे, उसमें सरकार ने निर्णय लेकर और बागडोर को अपने हाथ में रखते हुए ये कार्य किया है। तो सारे ही लोग अब इस बात से काफ़ी खुश है कि हमारी सरकार ने मदद की।
मैम, एक सवाल गठबंधन को लेकर, क्योंकि विपक्षी दलों का गठबंधन इंडिया है और कई राज्यों में कांग्रेस सीट शेयर की तैयारी कर रही है दूसरी पार्टियों से। हिमाचल में मात्र चार सीटें हैं लोकसभा की, क्या आपको लगता है कि वहां पर भी किसी दूसरी पार्टी की कांग्रेस को जरूरत पड़ेगी?
मुझे नहीं लगता, क्योंकि एक तो जैसा आपने कहा कि हमारी सीटें भी कम हैं, चार सीटें हैं और मुख्य पार्टियां यही है भाजपा की और कांग्रेस की।
तो इसलिए मुझे वहाँ लगता है कि कोई गठबंधन की आवश्यकता नहीं है और किसी की मदद की या मदद लेने की हमको कोई ज़रूरत।
कांग्रेस सक्षम अकेले।
हाँ, मेरे को ऐसा लगता है कि हम लोगों ने आज से नहीं, जब से आज़ादी के बाद से कार्य किया है लोगों के बेनिफिट के लिए। कहाँ हिमाचल प्रदेश था एक वक्त में, एक ज़माने में, और आज उनको किस ऊंचाइयों तक पहुंचाता है। तो हर वर्ग इस बात को समझता है कि बहुत लंबे अरसे तक कांग्रेस की सरकारें रही और कांग्रेस की सरकार ने काम किया है जो अब धरातल पर दिखता है।
मैम, चूंकि आप एक सांसद भी हैं और बजट सेशन शुरू होने वाला है, बजट को लेकर और ख़ास तौर पे इस बजट से हिमाचल को कुछ मिले ऐसी कोई उम्मीद आपको?
देखिए, उस वक्त भी हमने बहुत त्राही त्राही की जब ये बाढ़ हिमाचल प्रदेश में आई, बहुत नुकसान हुआ। और आप जानते हैं, मैंने पिछली बार भी आपको इंटरव्यू में ये बताया था कि मैं प्राइम मिनिस्टर मोदी तक को मिली, उनको तक मैंने इस बात से अवगत करवाया कि सेंटर से कोई पैसा हमारी उम्मीद के मुताबिक नहीं मिल पाया है, जिससे हम लोगों की मदद नहीं कर सके। और मैंने कहा आप इस बात की जल्दी घोषणा करें।
तो ये थी हमारे साथ हिमाचल कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह, जिन्होंने बहुत से विषयों पर हमसे खास बातचीत की। कैमरामैन राजेश त्रिपाठी के साथ दिल्ली से Surya Samachar के लिए विनय सिंह।